क्याते हैं जो देश सेहत मन होता है वो तरक्की करता है और भारत भी इस वक्त तरक्की कर रहा है क्योंकि भारत धीरे धीरे सेहत मन हो रहा है क्योंकि भारत के लोग अपने आपको फिट रखना पसंद करते हैं अभी तो देश आगे बढ़ रहा है और कैसे आप अपने आपको फिट रख पाएंगे वो तरीका हम आपको बताएंगे कि कैसे शेष्ट सस्थ आपका हो सके नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हर्श भारदवाज शेष्ट भारत देख रहे हैं याँ कैसे आप अपने आपको फिट रख पाएं क्योंकि भागदोर बरी जिंदगी है आप अपने लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं निकाल पाते हैं कैसे आप अपने आपको घर में रहके या कहीं पर चलते फिट रख पाएं इसका तरीका शेष्ट भारत आपके लिए लेकर आया है क्योंकि कुछ खास मेंमान हमारे साथ होंगे उनकी मुलाकात आपसे करवाएंगे और वो आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने आपको फिट रख सकते हैं उम्र चोटी है लेकिन फिट रहने का तरीका आपको खास तोर पर बताएंगे योगा ट्रेनर है तो चलिए मुलाकात आपकी उन लोगों से करवाते हैं तो इस वक्त मेरे साथ निशकर्ष मौजूद है निशकर्ष आपका बहुत-बहुत स्वागत है शेष्भारत पर और स नाती अश्वारे शर्मा मेर साथ है एश्वारे आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले आप थोड़ा सा अपने बारे में बताएगा निशकर्ष और ऐस्वारे के बारे में कि क्या योगा है कैसे हम इसे में फिट रह सकते हैं उसके बाद हम योग अपनी किस प्रकार आपने दिन चरिया को बदल सकते और एक जीवन अपने जीवन में अपना सकते हैं तो निशकर्स योग जीवन में काफी महत्रपूर्ण रखता है क्योंकि हम अपने आपको फिट रखने के तरीके ढूंडते हैं लेकिन योगी ऐसा है कि आप कहीं पे भी चलते फि तो कैसे आप हमारे दर्शकों को बताएंगे कि कौन-कौन से एकदम आसान आसन है जिससे आप अपने आपको फिट रख सकते हैं हमारे पास जो नॉर्मल आसन है जैसे आपका मजराय सना हो गया जिसे हम बासा में कहते हैं कैटकाव आप उसे रेगुलर एक्टिविटी में आफिस में टीयर पर बेट कर या फिर मैड पर बैट कर रगोलर एक्टिविटी में कर सकते हैं और आपका व्रक्षाशन हो गया और अध्रक्षाशन ताडे था तनरियक ताड़ासन ऐसे कुछ में जिसके तुरू आप अपने आपको आपको सुस्त रख सकते हैं और अपने आपको निरोग बना सकते हैं बल्कुल तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अपने दर्शों को को दिखाते हैं कौन से वो योग हैं जिससे वो फिट रह सकते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं उस योग की जिससे आप फिट रह सकते हैं निशक स्वास को छोड़ते हुए दोन हाथों को पutation में लाएंगे और एक बार दुबारा लंबी घरी स्वास ले अ रइस लें आपने इश्वर का ध्यान करें और उने पर नाम करते वे धीरे से अपनी आखे खोलेंगे अब आप दोना पैरों को उपा नीचे चलाएंगे एडियों को उपा नीचे करेंगे अब करके तो अब नहीं है ठीक है अब आप अब आप पैरों को आगे पीछे करेंगे खूले में गश्याएंगे पैरों को सब्सक्राइब को लेंगे तेंज थिए ख्रॉस नीच को टालों है हां हुआ है oh aha धीरे से गति को धित्रमें करते वे खड़े हो जाएंगी हुआ एक अराम दया के स्थीते ने खड़े jot वे दोनों हाथों को पीछे करेंगे और कर दनको गोला कार currently लेते वे इंद 가까काते तुदे वे कर दो न को आगे लैंगे इसे पाच बार एक दिसा में घुमाते हुए इसके बाद भी प्रित दिसा में घुमाएंगे अपनी आखों को खुला रखे रिलाक्स धीरे से गर्दन को सीधा करेंगे अब गर्दन को उपर नीचे करेंगे स्वास लेते वे समान ने स्थिति में स्वास को छोड़ते वे गर्दन को पीछे की और करें धीरे से सीधा करेंगे स्वास लेते वे स्वास छोड़ते वे आगे इस प्रिक्रिये को पास से तस बार दो रहा है चेंज समानने स्थिती में आएंगे अब अपनी गर्दन को दाए और बाए और ले जाए स्वास लिती वे समानने स्थिती में स्वास को छोडती वे दूसरी तरफ स्वास को छोड़ते वे समानने स्थिती में तो निशकर्ष यह जो आपने बताया है जो यह करके दिखाए है यह क्या इसके फायदे होते हैं और हमारे दर्शकों को बताईगा कि आप कहीं पर भी रहके से आराम से कर सकते हैं ये आप कारिय करते हुए अपनी दिन चरिय में या ओफीस में जाते हुए आप ये गर्दन को गोलाकार घुमा सकते हैं यह आपकी कमर के ऊपर सर्वाइकल के पास जो पॉइंट होता है महापर सर्वाइकल पेन होना आपके शोल्डर पेन होना उसमें आराम दायक इस्तिति में पोचाता है आप ये गर्दन को गोलाकार गुमा कर इस व्यायाम को ओफिस में और अपने दिन चरिये में अड़ कर सकते हैं ये हमारे कंदों में अकड़न को दूर करता है और गर्दन के दर्द को दूर करता है तो देखा आपने ये कितना आसान है आप चाहे आफिस में कुर्सी में बैठे हो या फिर आप चल रहे हो किसी पार्क में हो या फिर घर में हो आप अराम से इस योग को कर सकते हैं और फिट रह सकते हैं यही तो हमारे भारत की योगपदिती रही है जिससे हम अपने आपको स् करें अपने आप करने वाले हैं ताड़ासन जो बच्चों को नियमित रूप में बहुत जरूरी है और आवशक है कि दोनों पैरों को आपस में जोड़ेंगे कि स्वास लेते हुए दोनों हाथों को उपर के और उठाए अपनी उगलियों को आपस में जोड़ते हुए हतेलियों को सर के उपर रखेंगे स्वास को छोड़ते हुए दोनों हातेलियों को उपर के और करें और पंजों पर अपने एडियों को उपर के और उठाए सरीर को आसमान के और खीचे पास से दस सकीन यहीं पर रोखें और धीरे से स्वास को छोड़ते हुए हतेलियों को नीचे की ओड़ लाए और दोनों हातों को समान ने स्थीति मिलाकर आराम से खड़े हुझे आई अब हम करते हैं जो आपने आमी तूप में अपनी दिन चरिय में बैठने के लिए कर सकते हैं आप बैठ कर अराम से जो आसन कर सकते हैं आप उन आसनों को देखेंगे सबसे पहले हम बजरासन में बैठेंगे अपने दोनों हातों को सामने क्योर करें और अपने उल्टे प टिए अपने इसने के बाद आत्यादिThis हैं प्रभद करेंगे की आपने दो만 हाथ हो गुठण पर रखेंगे कि hun की ठीक मिये आपकेज़ाने के बानाइ से मियुक्त Subscribe 겁니다 अपने सीधे पैर के घुटने को मोडेंगे और अपने एडी को घुटने के पास रखेंगे अपने उल्टे हाथ को घुटने के पास लाएंगे और अपने हाथ को पैर के साइड में रख देंगे करें अपने पीछ बाले हाथ को पीछे रुखे और अपने ठोड़ी को पीछे वाले कंठे की ओर लेजाएं। इसी प्रकार दूसरे पैर से दूसरे पैर को मोड़ते वे घुटने के पास रखेंगे, अपने हाथ को घुटने के पास ले जाए और हात को इस तरीकर से. अपने गर्दन को पीछे की ओलगजा पीछे देखने का प्यास करें. तिरे से समान ने स्थीति में आते हुए सामने देखेंगे और अपने हाथ को हटाते हुए दंडासन में बैठेंगे ये डायबटी इसके रोगी के लिए भोती अच्छा आसन है आप इसे नियमित रूप से कर सकते हैं अब हम उल्टे लेटेंगे इसे अपने दोनों पेरों को मोडेंगे और पेट के बर लेट जाएंगे अपने दोनों हाथों को कंधि के पास रखेंगे अपने शरीर को ढीला छोड़ते हुए दोनों पंजों को आगे क्योर कीचिए दिरी से स्वास लेंगे और अपने स्वास लेंगे और अपने स्वास लेंगे और अपने शरीर को दुबारा स्वास भरते वे उपर आए, इसी प्रकार इसे पास से दस्बार करें, हर आसन में रुखने का प्रयास करें थोड़ी देर, धीरे से नीचे आजाए, इसके बाद करेंगे हम तिरियक भुजंग आसन, अपने पैरों में दूरी करेंगे हलकिसी, अपने कंदे अनुस करेंगे, दुबारा स्वास को भरते वे उपर उठेंगे, और अपने कंदे को घुमाते वे पीछे पैर को देखेंगे, स्वास छोड़ते वे सामान स्थीति में आएंगे, और नीची जाएंगे, दुबारा स्वास लेंगे, उपर के और उठेंगे, और पीछे देखने का करेंगे तो आपने दोनों हाथों को अपनी चिन के नीचे रखेंगे और अब हम करेंगे मकरासन अपने दोनों एडियों को रिलाक्स करेंगे और आराम से आखे बंद करके अपनी स्वास पर धियान लगाएंगे दो से तीन बार लंबी घरी स्वास ले और धीरे से स्वास को छोड़े अब हम सीधे लेटने वाले आशन करेंगे धीरे से अपने हाथों को उठाते हुए लेफ्ट साइड करवट लेके सीधे लेट जाएंगे अपने दोनों पैरों को सीधा करेंगे लंबी घरी स्वास ले स्वास बढ़ते हुए पैरों को उपर के और उठाए और कमर को उठाते हुए पैरों को सर के पास लेजाए दोनों हाथों को सीधा रखे और अपने पैरों को आगे की और फिचने का प्यास करें गुठने आपके सीधी रहेंगे किसी प्रकार का तनाव सरी पर ना ले देरे से स्वास भरते हुए पैरों को उपर उठाएंगे और कमर को नीचे की और रखेंगे स्वास को छोड़ते हुए समाने स्थिती में एक बार दुबारा स्वास को भरते हुए पैर उपर लाए और आप यही से करेंगे पवन मुक्तासन दोनों गुठनों को मोड़ते अपने नाभी के पास लाए और गुटनों को चेस से टच करें अपने दोनों हाथों से गुटनों को पकड़ते वे गुटनों को नीचे खिय और दबाए और यही पे रोगे अब धीरे से स्वास लेते वे गर्दन को उपर उठाए और अपने चिन को गुटनों से टच करने का करें प्यास तरे धीर से स्वास लेते वे कंदर सब्सक्राइब युदा तक यह आपके पिश्न की did स्वास को दूर करता है यह आपके पेट्रों की समझ्चाओं के लिए भोति लाबदायक आसन है अपने दोनों हाथों को स्वास लेते वे साइड में लाए दोनों घुट्नों का आपस में मोड़े अपनी एडियो को हिप से टच करने का प्यास करें और पैरों में शोल्डर के अकोर्डिंग दूरी करें यही पर घहरी स्वास लेंगे स्वास को छोड़ते हुए पैरों को साइड में ले जाए और पैरों को सीधी होड ले जाए और फेस को उल्टी साइड स्वास लेते वे पैरों को उपर उखाए स्वास छोड़ते वे दूसरी तरह इस प्रिक्रिय को पास से दस बार धो रहा है यह आपके कमर के दर्द के लिए भोती लाब दायक है समानने स्थिती में आये धीरे से और अपने दोनों पैरों को सीधा करते वे अराम से लेट जाए अब हम करेंगे सवासल अपने दोनों हतेलियों को उपर के और करें अपनी हतेलियों को आसमान की ओर करे और पैरों में शोल्डर का कोडिंग दूरी करते वे पैरों को ढीला छोड़े अपने सरीर को ढीला छोड़ते वे लंबी घरी स्वास ले अपनी आखों को बंद करे और अपनी स्वास पर धियान लगाए तीन से चार बार लंबी घरी स्वास ले और धीरे से स्वास को भार की और छोड़े अपनी स्वास को केंदर बना कर उस पर ध्यान लगाने का प्यास करे भूत धीरे से अपनी आखें खोलेंगे लेफ्ट साइड करवट लेकर बैट जाएंगे अपने दोनों हाथों को लेफ्ट साइड रखेंगे और बैट जाएंगे गुटनों को मोडते हुए लेफ्ट साइड करवट लेंगे और सीधे बैट जाएंगे अब हम जानेंगे अपने वजन को कैसे कम करें इसके लिए हम करने वाले आपके लिए आसान तरीके से लाए हैं चक्की चक्की चालानासर अपने दोनों पैरों को दंडासन में लाएंगे और अपने हाथों को सामने करते वे इस प्रकार लोग करें स्वास को भड़ते हुए शरीर को कमर को पीछे की ओर लो जाए और साइट से लाते हुए आगे की ओर छोड़े अपने हाँ शरीर को गोलोकार घुमाते हुए इसी प्रकार दस से पंद्रा बार करें यह आपके वजन को घटाने के लिए भूती लाद दायक है इसी प्रकारी से उल्टी विप्रित दिशा में करेंगे यह PCOD में महिलाओ के लिए भूती लाद दायक होता है वजन को कम करने में आपके शरीर की चर्वी घटाने में अतिरिक चर्वी को कम करने में भूती लाद दायक है करने के बाद धीरी से समाने स्थिती में आ जाए जैसे कि अब हमी कर रहे हैं आपके दो आसनों का मेल करेंगे हलासन और अर्द चक्रासन जो आपके कमर के दर्द के लिए भूती लाद दायक है तो इसे करने का प्रयास करें स्वास को भरतों ये पैरों को ऊपर उठाए और यहीं से अर्द अलासन में आए कि दोनों हातों को ऊपर उठाए आजो कि यहीं से स्वास लेते हुए अपने दोनों हातों को निच्छे करें और स्वास को छोड़ते हुए आप अपने मैट पर लेट जाएंगे Hm सबसे पहले आप अपनी मैट पर लेट जाएंगे और अपने दोनों पैरों को स्वास को लेते भरते वे उपर के उठाएंगे यहीं सेयर दालासने में आएंगे और अपने साथी को बलाएंगे अपने साथी का हाथ टाइट पकड़ के उसको अपने पैरों से उपर के उठाने का प्यास करेंगे तीरे से अपने साथी को वापसी प्लाते हुए, समाना इस्थीति में बैठ जाएंगे तो योग किस तरीके से होता है, किस तरीके से योग के जरीया आप अपने आपको फिट रख सकते हैं ये श्रेष्ट भारत आपको फिट भारत प्रोग्राम के जरीये बता रहा है इसलिए आप अपने आपको फिट रखिए, क्योंकि आपका मानसिक स्वास्त बहतर रहेगा शारीरिक स्वास्त बहतर रहेगा, तो आप बहुत अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे आप अपने लिए बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे, अपने देश के लिए बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे फिर आपसे मुलाकात होगी अगले हफते और फिर कई नए योग और फिट रहने के उपाएं फिट भारत प्रोग्राम में हम आपके सामने लेकर आएंगे, तक तक के लिए मुझे इजाद दीजिए देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए स्विष्ट भारत